नमस्कार, मैं doctor Namita Verma, academic consultant, department of economics, Uttarakhand open university. आज मैं आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आई हूँ, जिसका टाइटल है बेरोज़गारी एवं पूर्ण रोज़गार, जिसमें हम जानेंगे कि बेरोज़गारी क्या है, वह कितने प्रकार की होती है और उसके क्या सिद्धांत हैं। ऐसे ही हम पूर्ण रोज़गार में जानेंगे कि पूर्ण रोज़गार क्या है और उसके लिए क्या-क्या नीतियाँ हैं। तो आइए शुरू करते हैं बेरोज़गारी से। बेरोज़गारी क्या है एवं उसके कितने प्रकार हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का एक बहुत बड़ा अभिशाप बेरोजगारी की समस्या है। बेरोजगारी अथवा बेकारी वह परिस्थिति है जिसमें स्वस्थ, योग्य तथा कार्य करने के लिए उपयुक्त अवस्था वाले व्यक्तियों को प्रचलित मजदूरी की दर पर अपनी योग्यता के अनुकूल देश में कार्य नहीं मिल पाता है। इससे बड़ी समस्या और क्या हो सकती है कि काम करने की योग्यता तथा काम करने की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को कोई काम नहीं मिल पाता। बेरोजगारी कई प्रकार की होती है, जिसमें से सबसे पहले है वॉलेंट्री Unemployment यानी स्वैच्छिक बेरोजगारी। स्वैच्छिक बेरोजगारी उस समय होती है जब मजदूर प्रचलित मजदूरी अथवा प्रचलित मजदूरी से कुछ कम मजदूरी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। प्रचलित मजदूरी को स्वीकार न करके मजदूरों द्वारा हड़ताल करना स्वैच्छिक बेरोजगारी का एक उदाहरण है। दूसरा है इनवॉलेंट्री Unemployment यानी कि अनैच्छिक बेरोजगारी। प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का विश्वास था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में सदैव पूर्ण रोजगार की स्थिति बनी रहती है और अनैच्छिक बेरोजगारी जैसी स्थिति हो ही नहीं सकती। इसके विपरीत केन्स ने जनरल थ्योरी में ऐच्छिक बेरोजगारी को कोई महत्व नहीं दिया और प्रभावपूर्ण मांग में कमी के कारण अनियोजित अर्थव्यवस्था में उत्पन्न अनैच्छिक बेरोजगारी की ओर अधिक ध्यान आकर्षित किया। केन्स के अनुसार अनैच्छिक बेरोजगार व्यक्ति वह है जो प्रचलित वास्तविक मजदूरी की दर से कम वास्तविक मजदूरी पर कार्य करने के लिए तैयार हो, चाहे वह कम मौद्रिक मूल्य स्वीकार करने के लिए तैयार हो अथवा ना हो। प्रचलित मजदूरी दर से कम मजदूरी पर भी यदि कोई व्यक्ति रोजगार चाहता है परंतु असफल रहता है तो उसे अनैच्छिक बेरोजगार कहा जाता है। इनवॉलेंट्री Unemployment में भी कई तरीके की बेरोजगारी होती है, जैसे कि सबसे पहला है सीजनल Unemployment या मौसमी बेरोजगारी। प्रत्येक देश में कुछ व्यवसायों का स्वरूप मौसमी होता है।
उदाहरण के लिए कृषि एक मौसमी व्यवसाय है। चीनी के कारखाने भी एक विशेष मौसम की समाप्ति के बाद बंद हो जाते हैं। इस प्रकार के व्यवसायों में लगे हुए श्रम की मांग भी मौसमी होती है, जिससे प्रति वर्ष श्रमिकों को कुछ समय तक बेकार रहना पड़ता है। क्योंकि इस प्रकार की बेरोजगारी मौसमी अथवा अस्थायी होती है, इसका उपचार सहायक उद्योगों के विकास द्वारा किया जा सकता है, जिनमें बेरोजगारी के मौसम में मजदूरों को रोजगार मिल सके। दूसरा है स्ट्रक्चरल Unemployment, जहाँ पे Unemployment कुछ बदलाव के कारण होता है, जैसे इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन में पुरानी मशीन्स को, पुरानी इंडस्ट्री को दोबारा से रिफॉर्म किया जाए तो इससे जो बेरोजगारी उत्पन्न होती है उसको हम स्ट्रक्चरल Unemployment कहेंगे। तीसरा है साइक्लिक Unemployment यानी चक्रीय बेरोजगारी। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में व्यापार चक्र एक अनिवार्य तत्व है। बूम के पश्चात डिप्रेशन का क्रम प्रारंभ होता है, जिससे कीमतें गिरती हैं, उत्पादन में कमी होती है तथा बेरोजगारी बढ़ जाती है। चक्रीय बेरोजगारी की यह स्थिति तब तक बनी रहती है जब तक फिर से तेजी का क्रम आरंभ नहीं होता। व्यापारिक चक्रों का नियंत्रण केवल नियोजित अर्थव्यवस्था में ही संभव है। चौथा है फ्रिक्शनल Unemployment यानी संघर्षक बेरोजगारी। श्रम बाजार की अपूर्णताओं के कारण अस्थायी रूप से कार्य न मिलना फ्रिक्शनल Unemployment की स्थिति कहलाता है। संघर्षक बेरोजगारी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे श्रम की गतिहीनता, कच्चे माल का अभाव, मशीनों की खराबी, नई उत्पादन विधियों को अपनाना इत्यादि। पांचवा है टेक्नोलॉजिकल Unemployment यानी शैल्पिक बेरोजगारी। प्रावेगिक अर्थव्यवस्था में वर्तमान युग में उत्पादन विधियों में अनुसंधान बहुत व्यापक रूप से हो रहे हैं, जिनके प्रभाव में निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं। ऐसी मशीनों का प्रयोग करना अथवा ऐसी उत्पादन विधियों का अपनाना जिनमें अपेक्षाकृत कम श्रमिकों की आवश्यकता होती है, शैल्पिक बेरोजगारी को जन्म देती है। श्रम को पूंजी से प्रतिस्थापित करना शैल्पिक बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण है। अब बात करते हैं ओपन Unemployment की। It is a situation where the large labour force doesn't get work opportunities that may yield them regular income. यानी large number of labour force को उचित कार्य ना मिलना जो कि उन्हें एक रेगुलर इनकम दे सके, उसको हम ओपन Unemployment कहते हैं। अब बात आती है अंडर Unemployment की।
अधिक योग्यता वाले व्यक्ति के द्वारा कम योग्यता का कार्य करना अथवा उसे उतने समय के लिए कार्य न मिलना जितना कि वह कर सकता है, अर्ध बेरोजगारी की स्थिति कहलाती है। भारत में कृषि क्षेत्र में जनसंख्या के अधिक दबाव अथवा अपर्याप्त भूमि के कारण श्रम शक्ति का पूर्ण उपयोग न हो पाना भारतीय कृषि की एक बहुत बड़ी समस्या है। अब बात करते हैं डिस्गाइज्ड Unemployment की। It is a situation where a large number of workers are dependent on the same job when a few laborers can complete that work. यानी यह एक वह सिचुएशन है जिसमें लार्ज नंबर ऑफ़ वर्कर्स एक ही तरीके के काम करने को तत्पर हैं, जबकि कुछ लेबर्स उस काम को आसानी से कर सकते हैं। अब आते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ़ Unemployment यानी बेरोजगारी के सिद्धांत में। सबसे पहला था व्यूज ऑफ़ क्लासिकल इकोनॉमिस्ट यानी प्रतिष्ठित विचारधारा। प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का विश्वास था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में स्थायी बेरोजगारी एक असंभव स्थिति है। पूर्ण रोज़गार सामान्य स्थिति है और बेरोजगार अस्थायी और असाधारण तत्व होती है जो कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाती है। फ्रांसीसी अर्थशास्त्री जेबी से द्वारा प्रतिपादित बाजारों का नियम लॉ ऑफ़ मार्केट्स इस विश्वास पर आधारित था कि पूर्ति अपने लिए मांग स्वयं ही उत्पन्न कर लेती है, यानी supply creates its own demand. इस नियम के अनुसार सामान्य अति उत्पादन जनरल ओवर प्रोडक्शन हो ही नहीं सकता, क्योंकि उत्पादन अथवा पूर्ति उतनी ही की जाती है जितनी उसके लिए मांग होती है। ऐसी स्थिति में सामान्य बेरोजगारी का होना असंभव है। वहीं प्रोफेसर जॉन स्टुअर्ट मिल ने बताया कि लोगों द्वारा प्रस्तुत मांग उसको उपलब्ध क्रय शक्ति की मात्रा अथवा क्रय शक्ति के उपयोग करने की इच्छा पर निर्भर करती है। मिल के अनुसार व्यावसायिक संकट की स्थिति में प्रायः सट्टे की अधिकता के कारण संभव है कि सभी वस्तुओं की पूर्ति उनकी मांग से अधिक हो जाए। एक अन्य संभावना यह भी हो सकती है कि मजदूरों में भौगोलिक गतिशीलता यानी जियोग्राफिकल मोबिलिटी के अभाव में अपने वर्तमान व्यवसाय को छोड़ने की इच्छा न हो। पूर्ण रोज़गार की प्राप्ति के लिए इन सभी परिस्थितियों पर विजय पाकर उन्हें घटाया जाना चाहिए। दूसरा प्रिंसिपल है मार्क्सियन थ्योरी ऑफ़ Unemployment यानी मार्क्स का सिद्धांत। कार्ल मार्क्स ने general law of capitalistic accumulation की विवेचना के आधार पर यह स्पष्ट किया है कि बेरोजगारी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का एक आवश्यक लक्षण है। पूंजीवाद जितना अधिक विकसित होगा, देश में बेरोजगारी का स्तर भी उतना ही ऊँचा होगा।
पूंजी के संचय में वृद्धि के साथ वेरिएबल कैपिटल भी बढ़ती है, परंतु इसमें वृद्धि उतनी नहीं हो पाती जितनी फिक्स्ड कैपिटल में होती है। इसका मुख्य कारण यह है कि वैज्ञानिक आविष्कारों के फलस्वरूप उत्पादन की शैल्पिक विधियों में परिवर्तन होते रहते हैं नई नई मशीनों का प्रयोग किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप उत्पादक द्वारा परिवर्तनीय पूंजी का स्थिर पूंजी से प्रतिस्थापन होता रहता है। मार्क्स के अनुसार परिवर्तनीय पूंजी का अनुपात गिर जाने के कारण ही पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी बनी रहती है। अब बात करते हैं केन्स की विचारधारा की। केन्स के प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों की बेरोजगारी संबंधी विचारधारा की कटु आलोचना की है। केन्स के अनुसार प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का यह विचार कि पूर्ति स्वतः मांग उत्पन्न करती है, जिसके कारण अनैच्छिक बेरोजगारी हो ही नहीं सकती, यथार्थ से बहुत दूर है। उनका यह विचार कि मजदूरी में कटौती करके रोज़गार बढ़ाया जा सकता है, निराधार है। इसके विपरीत प्रोफेसर केन्स ने मजदूरी कटौती की नीति को सैद्धांतिक आधार पर अनुचित बताया है और व्यवहारिक आधार पर इसका विरोध किया है। केन्स ने जनरल थ्योरी में स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि केवल प्रभावपूर्ण मांग ही रोज़गार में होने वाली वृद्धि को पूर्ण रोज़गार के स्तर तक पहुँचने से पूर्व ही रोक सकती है और प्रायः रोकेगी। अब बात करते हैं Full Employment यानी पूर्ण रोज़गार की। पूर्ण रोज़गार का अर्थ यह नहीं है कि देश में सभी स्वस्थ, योग्य और क्षमतामान व्यक्तियों को रोज़गार प्राप्त है। प्रत्येक दशा में कुछ अंश तक बेरोजगारी अवश्य विद्यमान रहती है। प्रोफेसर केन्स के विचार में पूर्ण रोज़गार वह स्थिति है जिसमें अनैच्छिक बेरोजगारी का अभाव रहता है, परंतु वास्तविकता यह है कि पूर्ण रोज़गार की व्यवस्था में भी स्वैच्छिक बेरोजगारी संभव हो सकती है। डेलार्ट के शब्दों में पूर्ण रोज़गार वह बिंदु है जिसके आगे प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि होने पर उत्पत्ति बेलोचदार सिद्ध होती है। इसका मतलब यह है कि प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि के परिणाम स्वरूप जब उत्पादन की मात्रा तथा रोज़गार स्तर और ऊपर नहीं उठ पाते तो यह पूर्ण रोज़गार की स्थिति होती है। पॉलिसी ऑफ़ Full Employment यानी पूर्ण रोज़गार की नीति। प्रोफेसर केन्स तथा उनके अनुगामी अर्थशास्त्रियों के अनुसार रोज़गार का स्तर प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करता है। प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि रोज़गार स्तर को ऊपर उठा देती है। जैसे कि पहले ही बताया जा चुका है, प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि करने के दो उपाय हैं। सबसे पहला, उपभोग की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन। दूसरा, विनियोग की मात्रा में वृद्धि। पहले हम बात करते हैं उपभोग की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन यानी स्टिमुलेटिंग प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम।
उपभोग की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन देकर प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि की जा सकती है। यह निर्विवाद है कि उपभोग की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन देकर प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि की जा सकती है। यह निर्विवाद है कि धनी लोगों की अपेक्षा गरीबों में उपभोग प्रवृत्ति ज़्यादा होती है। अमीरों की आय बढ़ने पर उनके उपभोग व्यय में कोई विशेष वृद्धि नहीं होती, बल्कि उनकी बचत की प्रवृत्ति बढ़ती है। इसके विपरीत गरीबों की आय बढ़ने पर वो उपभोग व्यय में वृद्धि करते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए गरीबों की आय में वृद्धि करना आवश्यक हो जाता है। धन तथा आय का वितरण गरीबों के पक्ष में होने पर उपभोग प्रवृत्ति को स्वाभाविक रूप से प्रोत्साहन मिलता है। इसके लिए प्रोफेसर केन्स ने सुझाव दिया कि निर्धन व्यक्तियों पर लगाए गए इनडायरेक्ट टैक्सेस का बोझ कम किया जाए और धनी व्यक्तियों पर प्रत्यक्ष दरों यानी डायरेक्ट टैक्सेस की दरों को बढ़ाया जाए। गरीबों के कल्याण के लिए सरकार द्वारा अनेक सुविधाएँ प्रदान की जा सकती हैं। दूसरा है इंक्रीजिंग द इन्वेस्टमेंट यानी विनियोग की मात्रा में वृद्धि। क्योंकि अल्पकाल में उपभोग की मात्रा लगभग स्थिर ही रहती है, इसलिए प्रभावपूर्ण मांग तथा रोज़गार स्तर में परिवर्तन बहुत कुछ विनियोग की मात्रा द्वारा प्रभावित होते हैं। रोज़गार की वृद्धि के लिए प्रोफेसर केन्स ने उपभोग वृद्धि की अपेक्षा विनियोग वृद्धि पर अधिक ज़ोर दिया। विनियोग दो प्रकार का हो सकता है। पहला व्यक्तिगत विनियोग, यानी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, दूसरा सरकारी विनियोग, यानी गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की बात करें तो प्रोफेसर केन्स के अनुसार व्यक्तिगत विनियोगों की मात्रा दो बातों पर निर्भर करती है। पहला, पूंजी की सीमांत क्षमता तथा ब्याज की दर। पूंजी की सीमांत क्षमता ब्याज की तुलना में अधिक होने पर ही व्यक्तिगत विनियोगों को प्रोत्साहन मिलता है। इसके लिए यह आवश्यक है कि ब्याज की दर नीची हो और पूंजी की सीमांत क्षमता ऊँची। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्रोफेसर केन्स ने कुछ उपाय सुझाए हैं। पहला है चीप मनी पॉलिसी, यानी सुलभ मुद्रा नीति। यदि देश में विनियोगकर्ता लाभ की आशा रखते हैं तो सुलभ मुद्रा नीति अपनाकर विनियोगों को प्रोत्साहित किया जा सकता है। इस नीति के अंतर्गत सरकार केंद्रीय बैंक के हस्तक्षेप के द्वारा ब्याज दर को गिरा देती है और मुद्रा तथा साख का विस्तार करती है। इस संबंध में यह याद रहे कि सुलभ मुद्रा नीति विनियोग बढ़ाने में तभी प्रभावपूर्ण होती है जब समाज में लाभ के लिए आशावादी दृष्टिकोण होता है। मंदी काल में नीची ब्याज दर विनियोगों को प्रोत्साहित नहीं कर पाती। कभी-कभी ब्याज दर को गिराना संभव भी नहीं हो पाता।
दूसरा है टैक्सेशन पॉलिसी। उत्पादकों पर कर भार हल्का कर देने से भी विनियोगों को प्रोत्साहन मिलता है, क्योंकि करों की दर नीची होने से लाभ की संभावना बढ़ जाती है। इस संबंध में आयकर तथा अन्य प्रत्यक्ष करों में कमी करना अधिक प्रभावपूर्ण होता है। उपभोक्ता की दृष्टि से भी करों की दर तथा मात्रा में कमी होने पर उनके पास व्यय के लिए अधिक राशि बची रहती है, जिससे प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि होती है और रोज़गार का स्तर ऊँचा उठता जाता है। तीसरा है एंटी मोनोपोली पॉलिसी, यानी एकाधिकार विरोधी नीति। एकाधिकार नए साहसियों के मार्ग में अनेक बाधाएँ उत्पन्न करके उन्हें क्षेत्र से बाहर रखने का प्रयास करते हैं। उत्पादन विधियों में सुधार अथवा आविष्कार भी एकाधिकारियों द्वारा दबा दिए जाते हैं और पेटेंट प्रणाली का प्रयोग किया जाता है। एकाधिकार विरोधी नीति अपनाए जाने पर उत्पादकों में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी और विनियोगों को प्रोत्साहन मिलेगा। चौथा है policy of encouraging foreign investment, यानी विदेशी विनियोगों के प्रोत्साहन की नीति। विदेशी पूंजी के विनियोग का भी रोज़गार स्तर पर लगभग वैसा ही प्रभाव पड़ता है जैसा घरेलू पूंजी के विनियोग का प्रभाव होता है। विदेशी पूंजी के विनियोग से विनियोगकर्ता देश में भी परोक्ष रूप से रोज़गार का स्तर बढ़ता है। विदेशों में विनियोगों पर लाभ मिलता है, जिससे राष्ट्रीय आय बढ़ती है, प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि होती है तथा रोज़गार का स्तर ऊँचा उठता है। अब बात करते हैं गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट की, यानी सरकार की विनियोग नीति की। व्यक्तिगत विनियोगों को प्रोत्साहित कर देश में पूर्ण रोज़गार स्थापित करने की कठिनाइयों से प्रोफेसर केन्स परिचित थे। यही कारण है कि उन्होंने विशेषतः मंदी काल में सरकार द्वारा बड़े पैमाने पर सार्वजनिक निर्माण कार्यों यानी पब्लिक वर्क्स को हाथ में लेने का सुझाव दिया। निर्माण कार्यों द्वारा उत्पन्न प्रभावपूर्ण मांग देश में उपभोग प्रवृत्ति तथा व्यक्तिगत विनियोगों द्वारा बनाई गई प्रभावपूर्ण मांग की कमी को पूरा करके पूर्ण रोज़गार के लिए आवश्यक प्रभावपूर्ण मांग उत्पन्न करती है। अंत में बात करते हैं पूर्ण रोज़गार नीति की आलोचनाओं की। सबसे पहला है फियर ऑफ़ इन्फ्लेशन यानी मुद्रास्फीति का भय। केन्स की पूर्ण रोज़गार नीति की आलोचना इस आधार पर की जाती है कि इसको अपनाने से मुद्रास्फीति की संभावना बनी रहती है। ब्याज की दर कम करने के लिए मुद्रा प्रसार करना आवश्यक होता है। मंदी काल में केन्स ने मुद्रा की मात्रा में विस्तार करने का सुझाव दिया था। आलोचकों के अनुसार मुद्रास्फीति का भय काल्पनिक नहीं है। इस संबंध में केन्सवादी अर्थशास्त्री क्लीन का विचार है कि अर्थव्यवस्था नियोजित हो तथा नियोजकों को सरकार की अर्थनीति का पूर्ण नियंत्रण दे दिया जाए, जिससे वे रोज़गार को प्रोत्साहन देने के लिए आवश्यकता अनुसार व्यय कर सके और आवश्यकता पड़ने पर पर्याप्त मात्रा में कर लगा सकें तो मुद्रास्फीति में कोई भय नहीं रहता है। दूसरा है राइज इन पब्लिक डेट यानी सार्वजनिक ऋण के भार में वृद्धि। सार्वजनिक निर्माण कार्यों के लिए सार्वजनिक ऋणों द्वारा पूंजी प्राप्त करने का सुझाव केन्स ने दिया था। इसे क्रियान्वित करने पर सार्वजनिक ऋण के भार में वृद्धि होना स्वाभाविक है। आलोचक इसे अनुचित मानते हैं क्योंकि भावी पीढ़ियों को इसका भार उठाना पड़ता है। तीसरा है ineffectiveness of cheap money policy यानी सुलभ मुद्रा नीति की अप्रभाव पूर्णता। आलोचकों का कहना है कि व्यवहारिक रूप में सुलभ मुद्रा नीति मंदी काल में रोज़गार बढ़ा सकने में प्रभावपूर्ण नहीं होती है। सन 1930-40 में अमेरिका में ब्याज दर बहुत ही कम कर देने पर भी विनियोग की मात्रा में विशेष वृद्धि नहीं की जा सकी। इस संबंध में यह विचारणीय है कि प्रोफेसर केन्स ने मंदी का सामना करने और रोज़गार स्तर को ऊँचा उठाने के लिए सुलभ मुद्रा नीति को कोई विशेष महत्व नहीं दिया था, बल्कि बाद में तो वह इसके प्रति उदासीन ही हो गए थे। चौथा है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का हनन। पूर्ण रोज़गार की प्राप्ति के लिए मौद्रिक तथा आर्थिक नीतियों द्वारा सरकार को बड़े पैमाने पर अर्थव्यवस्था में हस्तक्षेप करना पड़ता है। सार्वजनिक निर्माण कार्यों की नीति भी अर्थव्यवस्था में एक हस्तक्षेप ही है। आलोचकों का कहना है कि सरकारी हस्तक्षेप व्यक्तिगत स्वतंत्रता को थोड़ा सीमित कर देता है, परंतु वास्तविकता यह है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता को थोड़ा सीमित कर देने से यदि रोज़गार तथा आय के स्तर को ऊँचा उठाया जा सकता है तो इसमें कोई दोष नहीं है। प्रत्येक देश में लोग आर्थिक नियोजन के नियंत्रण को बेरोजगारी कम करने के लिए सहर्ष स्वीकार करते हैं और फिर प्रोफेसर केन्स ने निजी उद्योगपतियों से प्रतियोगिता न करके केवल उन्हीं क्षेत्रों में विनियोग करने का सुझाव दिया था, जिनमें निजी उद्योगपति पूंजी लगाने में सकुचाते हैं।
आशा है कि आज के इस लेक्चर से आपको बेरोज़गारी एवं पूर्ण रोज़गार के बारे में अच्छी जानकारी मिल पाई होगी। धन्यवाद।